हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि Video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम फिर आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। कहानी है पिता, पुत्र और पैसा। एक गांव में, एक छोटे से कस्बे में एक गगन नाम का व्यक्ति रहता था। उस कस्बे में गगन का बहुत छोटा सा घर बना हुआ था, जिसमें वह अपनी पत्नी और पुत्र के साथ रहा करता था। गगन के पास बहुत पैसा नहीं था। गगन एक छोटी सी फैक्ट्री में काम करने के कारण उसकी तनख्वाह भी बहुत सीमित थी, जिससे उसको परिवार का खर्च चलाने में कठिनाई हो रही थी। पर इतना तो पैसा मिलता ही था कि जिससे उसकी दाल रोटी चल सके। पर फिर भी गगन यही चाहता था कि उसका पुत्र और पत्नी हमेशा खुश रहें, जिसके कारण गगन ने फैक्ट्री में काम करने के बाद एक दूसरी जगह भी जा कर के काम शुरू कर दिया, जिसके कारण अब गगन के पास समय नहीं रहता था। गगन सुबह जल्दी घर से निकल जाता था और रात को काफ़ी देर से आता था, जिसकी वजह से वह ना तो अपनी पत्नी के पास बैठकर बातें कर पाता था और ना ही अपने पुत्र के साथ खेल सकता था। इसलिए एक दिन गगन की पत्नी ने गगन से कहा कि क्यों इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत करने करने के कारण आप बहुत लेट आते हैं घर से और सुबह जल्दी चले जाते हैं, जिसके कारण बेटे के साथ में समय नहीं दे पाते हैं। आप ऐसा करो, इतना काम मत किया करो और थोड़ा पैसा ही सही पर अपने परिवार के साथ समय ज़रूर बिताया करिए। तब गगन अपनी पत्नी से बोला, बस थोड़े ही समय की बात है, उसके बाद फिर समय ही समय है, हम लोग साथ रह करके खूब ढेर सारी बातें करेंगे और घूमने जाया करेंगे।
इसी तरह समय बीतता गया। कुछ समय के बाद गगन जिस कंपनी में काम करता था, उस कंपनी के मालिक ने गगन को मैनेजर का पद दे दिया, क्योंकि गगन जो है उस कंपनी में बहुत समय से काम कर रहा था, इसलिए उस कंपनी का जो मैनेजर था उसका विश्वास पात्र बन गया था, जिसके कारण उन्होंने गगन को ही मैनेजर का पद दे दिया। अब गगन के पास पैसे ही पैसे थे। अब गगन की गिनती अमीर लोगों में होने लगी। एक दिन गगन की पत्नी ने गगन से कहा कि आज ऐसा करिए, आज ऑफिस मत जाइए और हम लोगों को समुद्र तट पर घुमाने के लिए ले चलिए, क्योंकि मेरा और बेटे का काफ़ी समय से मन हो रहा है समुद्र के किनारे घूमने का। तब गगन ने अपनी पत्नी से कहा कि ऑफिस जाना बहुत ज़रूरी है, ऐसा करते हैं हम ऑफिस के लिए निकल जाते हैं और आप दोनों लोग समुद्र तट पर पहुंचो, मैं जल्दी से काम ख़त्म करके वहाँ पर आ जाऊँगा। और इतना कह करके तीनों लोग घर से निकल गए और गगन की पत्नी और बेटा समुद्र के किनारे पहुँच जाते हैं। ऑफिस पहुँच करके गगन ने जल्दी जल्दी अपना सारा काम निपटाया और काम ख़त्म होने के बाद वह समुद्र तट पर पहुँचता है। जब गगन ऑफिस पहुँच जाता है और उसके, उसकी पत्नी और बच्चे समुद्र तट पर पहुँचते हैं, तभी अचानक से समुद्र में सुनामी आ जाती है और वह अपने साथ सारी चीज़ें बहा ले जाती है। ऑफिस से छूटने के बाद जब गगन समुद्र तट पे पहुँचता है तो वहाँ का नज़ारा देख करके दंग रह जाता है। गगन ने बहुत कोशिश की अपनी पत्नी और बच्चे को ढूँढने के लिए, पर ना तो पत्नी मिली और ना ही बेटा मिला। गगन वहीं खड़ा हो करके ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है और कहता है कि तुमने सच कहा था कि इतना पैसा तो मिलता है कि परिवार का खर्च चल जा रहा है और ज़्यादा मेहनत करने की क्या ज़रूरत है।
दोस्तों, यही चीज़ हम लोग के जीवन में भी होता है, क्योंकि लोग ज़्यादा पैसा कमाने के चक्कर में अपने परिवार को समय नहीं दे पाते हैं। दोस्तों, यह चीज़ हमेशा याद रखना, पैसा ही जीवन में सब कुछ नहीं होता है, अपना परिवार भी बहुत कुछ है, नहीं तो बाद में निराशा ही हाथ लगती है। इसलिए पैसे के साथ साथ परिवार को भी समय दीजिए। दोस्तों, यह रही एक छोटी सी कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।